हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का chapter surface areas and volumes exercise 13.1 question number आज हम लोग सिक्स देखेंगे। चलिए देखते हैं Question No.6 हम लोग का क्या कह रहा है। A medicine capsule is in the shape of a cylinder with two hemispheres stuck to each of its end. The length of the entire capsule is 14 mm and the diameter of the capsule is 5 mm. Find the surface areas. Area. चलिए देखते हैं हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे देखिए एक medicine capsule है हम लोग का। कैप्सूल आपने देखा होगा, छोटा सा रहता है, बीच में सिलेंडर के शेप में रहता है और ऊपर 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 और नीचे में क्या रहता है, किसके शेप में रहता है, और ऊपर ऊपर और नीचे हम लोग का हेमिस्फीयर के शेप में है। ये हम लोग को कह रहा है बीच में सिलेंडर के शेप में रहता है और ऊपर में क्या रहता है, हेमिस्फीयर, ऊपर में भी नीचे में भी हेमिस्फीयर के शेप में रहता है। तो हम लोग को बोल रहा है जो कैप्सूल का जो लेंथ है, पूरा पूरा लेंथ कितना दिया है, 14 mm दिया है, और हेमिस्फीयर जो हम लोग का कैप्सूल का जो डायमीटर है, मतलब ये वाला, ये हम लोग का ये जो हेमिस्फीयर का जो होगा डायमीटर ना, ये कितना दिया है, 5 mm दिया है, 5 mm दिया है। यहाँ पे थोड़ा जगह नहीं हो रहा था, प्लेस नहीं हो रहा था, चलिए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन में तो क्लियर दिया है। फाइंड तब हम लोग करना है फाइंड इट्स Surface Area, मतलब इस, इस कैप्सूल का Surface Area फाइंड करना है। तो देखिए डायमीटर ऑफ कैप्सूल कितना था हम लोग को, 5 mm था, 5 mm दिया डायमीटर। अब हम लोग इससे क्या निकालेंगे, रेडियस निकालेंगे, रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर या आप कैप्सूल कह सकते हैं। क्या हो जाएगा, five by two M M हो जाएगा, क्योंकि हम लोग टू से डिवाइड करते हैं रेडियस निकालने के लिए जब हम लोग को डायमीटर पता होता है। जब हम लोग कभी भी हम लोग को डायमीटर पता है, रेडियस निकालना क्या करेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए हम लोग का लेंथ क्या हो जाएगा, लेंथ ऑफ, uh, सिलेंड्रिकल कैप्सूल, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं length of, length of cylindrical, cylindrical capsule क्या हो जाएगा हम लोग का। देखिए ये पूरा कितना है, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है हम लोग का फोर्टीन है, 14। अब देखिए यहाँ से लेके इसका रेडियस कितना हो गया, रेडियस तो हो गया हम लोग का जो डायमीटर कितना था 5 था, अब रेडियस कितना हो गया, रेडियस हो गया हम लोग का आ, फाइव बाई टू। तो यहाँ से देखिए इधर भी फाइव बाई टू और इधर भी फाइव बाई टू, हम लोग क्या करेंगे माइनस कर देंगे, minus five by two minus five by two, क्योंकि देखिए सिलेंडर हम लोग को सिलेंडर का केवल हाइट लेंथ जाना है, तो क्या करेंगे इस पार्ट को भी माइनस करेंगे और इस पार्ट को भी माइनस करेंगे। तो क्या करेंगे यहाँ पे जो रेडियस होगा ना, रेडियस उससे हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ, यहाँ से यहाँ का रेडियस कितना है फाइव बाई टू और यहाँ से यहाँ तक का रेडियस हम लोग को दिया है फाइव बाई टू, हम लोग ने निकाला है तो वही हम लोग ने माइनस कर दिया। अब चलिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम कितना आएगा हम लोग का, एलसीएम हम लोग का 2 आएगा, यहाँ हो जाएगा कितना 1 है, 1 से डिवाइड करेंगे 2 को तो किसने कितने टाइम्स कैंसिल होगा, 2 टाइम्स में, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 14 को तो कितना आ जाएगा 28, माइनस टू से 2 को डिवाइड करेंगे तो 1 टाइम्स में कैंसिल होगा, 1 को 5 से करेंगे तो 5।
फिर से टू से टू को डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हम लोग का, वन आएगा, और वन से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव को तो फाइव आएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा ना, ट्वेंटी एट या माइनस माइनस आता तो माइनस लिख के जोड़ देते कितना हो जाएगा टेन अपॉन में टू। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, एटीन बचेगा, एटीन अपॉन में टू कैंसिल हो जाएगा, टू वन जा टू और टू नाइन जा एटीन, कितना आ गया हम लोग का सिलेंड्रिकल जो लेंथ है सिलेंड्रिकल का, यहाँ से लेके यहाँ तक का लेंथ कितना आ गया, नाइन एम एम आ गया। हम लोग का लेंथ कितना आ गया, नाइन एम एम। हम लोग को सरफेस एरिया निकालना तो कैसे निकालेंगे, चलिए देखते हैं, यहाँ पे लिख लेंगे surface area of capsule, capsule का सरफेस एरिया निकाल रहे हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ पे हम लोग का दो हेमिस्फीयर है तो हम लोग टू लिख लेते हैं, दो हेमिस्फीयर है यानी कि एक का निकालेंगे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों का निकल जाएगा सरफेस एरिया, तो टू लिखेंगे इनटू, देखिए हेमिस्फीयर क्या हो जाएगा, curve surface area of hemisphere ना, two into curve surface area of hemisphere. Two हम लोग क्यों लिखे, क्योंकि हम लोग का दो हेमिस्फीयर है इसीलिए एक, एक, एक का हम लोग कर्व सरफेस एरिया निकालेंगे और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों का आ जाएगा। यहाँ लिख देंगे curve surface area of hemisphere, hemisphere plus sign देंगे, किसका साइन, प्लस। अब क्या लिखेंगे, कर्व सरफेस एरिया ऑफ किसका, cylinder, curve surface area of cylinder. तो हम लोग का अब देखिए क्या करेंगे यहाँ पे, two into curve surface area of hemisphere क्या हो जाएगा हम लोग का, two pi r square plus यहाँ पे क्या हो जाएगा two pi r h, two pi r h. अब यहाँ पे देखिए हम लोग सॉल्व करते चलिए, देखिए टू से टू को मल्टीप्लाई करेंगे फोर हो जाएगा। अब यहाँ पे अभी पाई को रहने देते हैं, पाई को अभी हम लोग रहने देते हैं। आर, आर कितना दिया, देखिए आर हम लोग को फाइव बाई टू है, कितना है फाइव बाई टू, तो यहाँ पे लिख देंगे क्या हो जाएगा हम लोग का फाइव बाई टू का स्क्वायर प्लस यहाँ पे देखिए टू है, पाई को ऐसे ही रहने देते, आर कितना दिया था five by two, five by two दिया था, इन टू क्या हो जाएगा, इन टू सबके बीच में क्या इन टू का साइन है ना। एच कितना दिया है, एच हम लोग का सिलेंडर का, सिलेंड्रिकल कितना है, तो सिलेंड्रिकल का लेंथ हम लोग यहाँ पे हाइट भी कह सकते हैं, यहाँ पे आप ब्रैकेट में हाइट लिख लें तो कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है ना। H E I G S T height, height हम लोग का कितना हो जाएगा, हम लोग ने निकाला है नाइन, कितना निकाला है नाइन। अब देखिए जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर देंगे, इसको मैं आपके लिए नेक्स्ट पेज में लिख देता हूँ पहले। चलिए इसको अब आगे हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा फोर पाई, अब देखिए यहाँ पे फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव इंटू क्या हो जाएगा यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर प्लस देखिए टू से टू कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल, टू वन जा टू, टू वन जा टू, यहाँ पे कितना हो जाएगा forty nine, sorry four five nine जा फोर्टी फाइव पाई। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे भी कैंसिल हो रहा है, फोर से फोर कैंसिल हो गया, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, पाई का वैल्यू हम लोग रख देंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाई का वैल्यू हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे twenty two by seven into क्या हो जाएगा ये ट्वेंटी फाइव प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव और मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू बाय सेवन। अब चलिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए मल्टीप्लाई कर देंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, चलिए देखते हैं हम लोग।
चलिए हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, कितना होगा देखिए यहाँ पे 22 को 25 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग कितना आएगा 550 अपॉन में ये 7 प्लस और 45 को मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग 22 से तो कितना आएगा हम लोग का 990 अपॉन में 7। अब क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम कितना आएगा 7, ऊपर में क्या आ जाएगा हम लोग को ऊपर में इतना ही रहेगा। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, ऐड करेंगे जीरो को जीरो से करेंगे तो जीरो, नाइन में फाइव ऐड करेंगे तो फोर्टीन, फोर्टीन का फोर लिखेंगे वन हैंड में। अब देखिए नाइन और फाइव फोर्टीन और वन फिफ्टीन। अब देखिए अपॉन में सेवन है, कैंसिल हो जाएगा। देखिए सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, वन यहाँ गया सेवन टू जा फोर्टीन और ये जीरो, हम लोग कितना आ गया टू हंड्रेड ट्वेंटी। यहाँ पे क्या हो जाएगा एम एम का स्क्वायर, यही हम लोग का क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.